नमस्कार दोस्तों, Envirocademy पे आप सभी का एक बार फिर बहुत बहुत स्वागत है। बच्चों, काफ़ी समय से बच्चे लगातार रिक्वेस्ट कर रहे थे कि सर कोई सीरीज़ बनाइए BPSC assistant sanitary and waste management officer के लिए। तो ये लेक्चर सीरीज़ बेसिकली आपके लिए बहुत इम्पोर्टेंट सिद्ध होगी। ये पहला लेक्चर है इस सीरीज़ का, तो आप लोगों ने ध्यान से देखना है एंड जितने भी इम्पोर्टेंट पॉइंट्स हम इन बिटवीन आपको बताएंगे, आपने उनको समझ के नोट डाउन करना है। जो बच्चा इस सीरीज़ को ध्यान से सुनेगा, देखेगा, हम वादा करते हैं कि ये सीरीज़ उसके लिए बहुत ही उपयोगी सिद्ध होगी। ठीक है बच्चों, तो आप सभी लोग जो है जानते हैं कि हमारे सिलेबस में जो है एक सेक्शन है सॉलिड waste management का। तो सॉलिड वेस्ट बेसिकली होता क्या है, अगर आप यहीं से जो है इस टॉपिक को कवर करना स्टार्ट करें तो सबसे पहले सॉलिड वेस्ट की डेफिनेशन आप जो है किस प्रकार से दे सकते हैं। सबसे आसान सी डेफिनेशन जो है सॉलिड वेस्ट की, सॉलिड वेस्ट जो है वो organic and inorganic waste material हैं जो बहुत सारे वजह से, बहुत सारी एक्टिविटी की वजह से प्रोड्यूस होते हैं। जैसे कि आप लोग देखते हैं कि कितने सारे पैकिंग मटेरियल हैं, हम जो है चीज़ें उपयोग में ले आते हैं और उसके बाद में जो उनकी, अ, कवर होता है, पैकिंग होती है, उसको फेंक देते हैं। वैसे ही ग्रास हम कट करते हैं, है ना, उसके बाद में उसे फेंक देते हैं। फर्नीचर ख़राब होने के बाद फेंक देते हैं एंड आपके कपड़े जो है ख़राब होने के बाद फेंक देते हैं। पेपर, आपके किचन से निकलने वाला वेस्ट, बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जो कि हम इस्तेमाल करने के बाद में फेंक देते हैं और ये सारी चीज़ें जो हैं अल्टीमेटली सॉलिड वेस्ट में कन्वर्ट हो जाती हैं। तो सॉलिड वेस्ट जो है आप बेसिकली दो मेजर कैटेगरी में आप डिवाइड कर सकते हो। एक होता है हिट्रोजीनस, एक टाइप का वेस्ट है आपका हिटीरोजीनस, ठीक है ना बच्चे। तो हिटीरोजीनस आपका जो वेस्ट है ये बेसिकली जनरेट होता है आपके गांव से, आपके शहरों से। इसका मतलब होता है कि इसमें विभिन्न विभिन्न प्रकार के वेस्ट सम्मिलित होते हैं, ठीक है।
तो जब भी आप हिट्रोजीनस वेस्ट कोई बोले आपको कि भाई हिट्रोजीनस वेस्ट कैसा होता है, तो आप कहेंगे कि जिसमें विभिन्न प्रकार के वेस्ट सम्मिलित हों, जिसका नेचर जो है एक समान ना हो, उस प्रकार के वेस्ट को हिट्रोजीनस वेस्ट कहते हैं। एंड अगर कोई आपसे कहे कि इस प्रकार का वेस्ट कहाँ से उत्पन्न होता है, तो सिंपली आप कहेंगे कि जो हमारे शहरों से, गाँव से जो वेस्ट निकलते हैं वो सारे हिट्रोजीनस नेचर के होते हैं, क्योंकि उसमें जो है विभिन्न विभिन्न प्रकार के वेस्ट सम्मिलित होते हैं। दूसरा हुआ आपका होमोजीनस। होमोजीनस शब्द का मतलब होता है एक समान। ठीक है बच्चों, तो होमोजीनस वेस्ट जो हैं एक समान वेस्ट हैं, यानी कि जैसे कि एग्रीकल्चर है ना, खेती से निकलने वाले वेस्ट, जैसा अभी धान की फसलें कटी हैं तो धान की फसल कटने के बाद में जो वेस्ट बचा उसका नेचर क्या है, होमोजीनस है। या फिर जो है एक पर्टिकुलर इंडस्ट्री से जो वेस्ट जनरेट होता है उसका जो नेचर है वो भी होमोजीनस होता है। ठीक है, जैसे माइनिंग एक्टिविटी के बाद में जो वेस्ट प्रोड्यूस होगा उसका वे जो नेचर है वो भी होमोजीनस होगा। तो जिस वेस्ट का नेचर जो है एक समान होता है उस वेस्ट को होमोजीनस कहते हैं। एंड जिस वेस्ट का नेचर जो है वो विभिन्न प्रकार के जिसमें आइटम सम्मिलित होते हैं, इस प्रकार के वेस्ट को हिट्रोजीनस वेस्ट कहा जाता है। ठीक है बच्चों, तो अगर आप जो है क्लासिफिकेशन की बात करें कि कितने प्रकार के वेस्ट हो सकते हैं, तो सबसे पहली क्लासिफिकेशन जो है वो बेस्ड है कि किस सोर्स से, किस जगह से वेस्ट रिलीज़ हो रहे हैं। तो सबसे पहले जैसे कि आपके घरों से जो वेस्ट जनरेट होते हैं, पहली क्लास यही है, घरों से निकलने वाले वेस्ट। जैसे कि हमने खाना बनाया, खाना बनाने के बाद में खाना बनाने के दौरान बहुत सारा वेस्ट प्रोड्यूस होता है। इसी प्रकार से जो है घरों से प्लास्टिक निकलता है, कपड़े निकलते हैं, राख निकलती है। तो ये एक टाइप हो गया है आपके वेस्ट का। दूसरा हुआ आपका कॉमर्शियल सेक्टर। कॉमर्शियल सेक्टर से आप क्या समझते हैं? जैसे कि आपकी मार्केट हो गई, मार्केट से आप देख रहे हैं कि विभिन्न प्रकार के वेस्ट जनरेट होते हैं। कहीं पे जो है फूड सेलर खड़े हैं, वहाँ से उस प्रकार का वेस्ट निकल रहा है। कहीं से सब्जियाँ बेचने वाले खड़े हैं, वहाँ से उस प्रकार का वेस्ट निकल रहा है। मेडिकल स्टोर है, ठीक है, बहुत सारी जगह जगह पे आप मार्केट में बहुत सारे जो है दुकानें इमेजिन कर सकते हो और उनसे विभिन्न विभिन्न प्रकार का आपका वेस्ट जनरेट होता है। तो वो सारा वेस्ट अगर हम देखें तो सोर्स बेस्ड कैटेगरी में कॉमर्शियल सेक्टर में आएगा।
उसके बाद में आपका इंस्टीट्यूशनल वेस्ट, जैसे कि आपके कॉलेज हो गए, यूनिवर्सिटीज़ हो गई, तो वहाँ से बहुत सारे प्रकार के वेस्ट जो है जनरेट होते हैं। आप आसानी से अपने कॉलेज में बहुत प्रकार के वेस्ट देख सकते हैं। तो यूनिवर्सिटी से, कॉलेज से निकलने वाले जितने भी वेस्ट हैं वो किस कैटेगरी में आएंगे? इंस्टीट्यूशनल कैटेगरी में आएंगे। इसके बाद में म्युनिसिपल, म्युनिसिपल वेस्ट से आप क्या समझते हैं? देखिए कि हर एक शहर में जो है आप लोग देख रहे हैं कि म्युनिसिपलिटीज़ होती हैं, तो वो क्या करते हैं कि बहुत सारे टाइप के वेस्ट इकट्ठा करते हैं। जैसे कि वो सड़कें साफ करते कराने का काम उन्हीं का होता है, तो सड़कों से जो वेस्ट निकलेगा एंड जो आपका वो बिल्डिंग से वेस्ट इकट्ठे करते हैं, ठीक है बच्चों, या सीवेज ट्रीटमेंट प्लांट उनके पास में होता है। तो इस प्रकार से जो है सारा वेस्ट जो है वो इकट्ठा करते हैं और वो एक अलग कैटेगरी बन जाती है। ठीक है बच्चों। इसके बाद में इंडस्ट्रियल, बहुत सारी फैक्ट्री हैं, अलग-अलग प्रकार के प्रोडक्ट बनाती हैं एंड वहाँ से भी अलग-अलग प्रकार के वेस्ट निकलते हैं। जैसे कि भाई कोई पेंट इंडस्ट्री है, कोई सीमेंट इंडस्ट्री है, ठीक है, कोई फूड इंडस्ट्री है, कोई मेडिकल फैसिलिटी वाली इंडस्ट्री है। उन सभी इंडस्ट्री से अलग-अलग टाइप के वेस्ट निकलते हैं। तो इंडस्ट्रियल सेक्टर में वो वेस्ट आएंगे जो इंडस्ट्रियल एक्टिविटी की वजह से क्या हुए, प्रोड्यूस हुए। एग्रीकल्चर सेक्टर से अगर आप बात करें तो यहाँ पे जैसे कि फसलें बो जो हम बोते हैं, जिसको बोलते हैं हमारी लोकल भाषा में जो है ग्रो करते हैं जब क्रॉप्स, उस टाइम पे बहुत सारा वेस्ट जो है निकलता है। जब हम खेत से फसलें काटते हैं, हार्वेस्ट करते हैं, उस समय पे बहुत सारा वेस्ट जो है निकलता है। तो जो है इस प्रकार का वेस्ट जो है वो किस सेक्टर में आएगा? एग्रीकल्चर सेक्टर में आएगा। इसके बाद में बात करते हैं ओपन एरिया। ओपन एरिया जो आप देखते हैं कि भाई आपका गलियां हो गई, ठीक है ना, एंड आपके पार्क हो गए, प्लेग्राउंड हो गए, बीचेस हो गए, हाईवे हो गए, इन सभी एरियाओं पे जो वेस्ट होता है, ठीक है, उसको ओपन एरिया कैटेगरी में रखा जाता है। अब अगर हम बात करें टाइप बेस्ड क्लासिफिकेशन की, यानी कि अभी तक तो हमने जो है बात की अलग-अलग सेक्टर की, अलग-अलग सोर्सेज की। अब हम बात करेंगे कि बेसिकली कितने टाइप के वेस्ट हैं, है ना।
क्रिस्टल क्लियर डिफ्रेंशिएशन करना आना चाहिए। पहले हमने बात की सोर्सेज से कि भैया वेस्ट जो है कितने प्रकार के सोर्सेज से जनरेट हो रहा है। अब हम बात करेंगे कि किस किस टाइप का वेस्ट है, जैसे कि गार्बेज। गार्बेज का मतलब क्या होता है? गार्बेज का मतलब है फूड वेस्ट। खाना बनाते समय, खाना बनाने के बाद, है ना, खाना बनाने के दौरान, खाना बनाने से पहले जितना भी वेस्ट प्रोड्यूस होता है उसको गार्बेज कहा जाता है। साधारण सा एग्जाम्पल आप ले सकते हैं कि आपने मान लीजिए घिया, तोरी, लौकी, कोई भी सब्जी बनानी है तो आप क्या करेंगे? आप जो है सबसे पहले उसे साफ करेंगे, ठीक है, उसके जो ऊपर का जो छिलक है वो आप रिमूव करेंगे तो वेस्ट जनरेट हो गया। उसके बाद में जो है आपने उसे बनाया, ठीक है, बनाते समय देखा कि भैया जब आप उसे कट कर रहे थे कि उसमें कोई ख़राब निकल गया, ठीक है, या कुछ ऐसा पार्ट है जो आपने अलग कर लेना है। उसके बाद में खाना आपने परोस दिया, खाना खाया, कुछ खाना बच गया, तो केवल फूड वेस्ट जितना होगा उसको ही गार्बेज कहेंगे। इसमें और किसी प्रकार का वेस्ट नहीं आता है, केवल और केवल खाने के वेस्ट को गार्बेज कहते हैं। और एक और बहुत ही महत्वपूर्ण पॉइंट यहाँ पे हमें जो है नोट करना चाहिए कि भैया जो फूड इंडस्ट्री होती है, जैसे जो चिप्स बनाती हैं या अपना आ, ये कोल्ड ड्रिंक बनाती हैं, बहुत सारे फूड हैं जो पैकिंग में अवेलेबल हैं, तो या मीट इंडस्ट्री होगी, स्लॉटर हाउस हो गए, तो इस प्रकार से जो विभिन्न प्रकार की इंडस्ट्री हैं जो खाना बनाती हैं उनसे निकलने वाले वेस्ट को फूड वेस्ट कैटेगरी में नहीं रखा जाता है, ठीक है। ये छोटे-छोटे पॉइंट ही क्वेश्चन बन के आएंगे बच्चों, ठीक है, इनको आपने बहुत अच्छे से क्लियर करके रखना है। दूसरा टाइप है ash and residue. Ash and residue में बेसिकली जब हम कोयला बर्न करते हैं, लकड़ी बर्न करते हैं, ठीक है, अपने घरों में या छोटे स्केल की इंडस्ट्री जो होती हैं या इंस्टीट्यूशंस जो हैं, बहुत सारे वजह से हम जो है बर्न करते हैं लकड़ी, कोयला, चारकोल, कोक, इन सभी के बर्न होने पे एक पाउडर की फॉर्म में प्रोडक्ट बच जाता है बाद में, है ना, एक वेस्ट जो है बच जाता है, जिसको हम क्या कहते हैं, जिसको हम ऐश कहते हैं। एंड बर्निंग के बाद में जो चीज़ लेफ्ट ओवर रह जाती है यानी कि बच जाती है उसको रेजिड्यू कहते हैं। तो जो है बर्निंग के बाद में, फ्यूल के बर्निंग के बाद में, या कहो कि भाई लकड़ी, कोयला, चारकोल, चोक, आपका कोक, इन सभी के बर्निंग के बाद में जो मटेरियल बचता है वो होता है ऐश। ठीक है बच्चों, उसके बाद में आता है आपका combustible and non combustible waste. Combustible यानी कि जिसमें आसानी से आग लग सके, और नॉन कंबस्टिबल जो है जिसमें आसानी से आग नहीं लगती है। अगर आप देखें तो आपके घरों से, कॉलेज से, यूनिवर्सिटी से, कॉमर्शियल सेक्टर से, है ना, बहुत सारे ऐसे वेस्ट निकलते हैं जिनमें आसानी से आग लग जाती है, जैसे कि पेपर हो गया, कार्डबोर्ड हो गया, कपड़े हो गए, रबड़ हो गया, ठीक है, या फिर जो है आपने गार्डन साफ किया और बहुत सारे जो है पत्तियाँ टहनियाँ इकट्ठी होगी, उन सब में आग लग सकती है, तो कंबस्टिबल वेस्ट हुआ। एंड वो आइटम जिनमें आग आसानी से नहीं लगती, जैसे कि ग्लास हो गया, है ना भैया, घर में ग्लास टूट गया, ठीक है, टीन हो गया, एलुमिनियम हो गया, बहुत सारी मेटल ऐसे हैं, ठीक है, एंड आपकी जो है मिट्टी, धूल मिट्टी होगी, है ना, जो आपने साफ की किया, उस सब में आग नहीं लगती, तो वो नॉन कंबस्टिबल वेस्ट हो गया। इसके बाद आया बल्की वेस्ट। बल्की वेस्ट से आप क्या समझते हैं? बड़े बड़े आइटम, आपके घरों से बड़े बड़े जो वेस्ट के आइटम निकलते हैं, रेफ्रिजरेटर हो गया, वॉशिंग मशीन हो गया, फर्नीचर हो गया, व्हीकल के पार्ट हुए, लकड़ी के टुकड़े हुए, जो बड़े साइज़ के होते हैं उनको हम बल्की वेस्ट कहते हैं। ठीक है बच्चे। Biodegradable and non biodegradable waste. Biodegradable और नॉन बायोडिग्रेडेबल वेस्ट पे एक क्वेश्चन बनता ही बनता है। बायोडिग्रेडेबल का मतलब होता है जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म की हेल्प से आसानी से डिग्रेड हो जाते हैं, उसको बायोडिग्रेडेबल कहते हैं। जैसे कि फूड वेस्ट हो गया आपका, ठीक है, जैसे कि पेपर हुआ आपका, ये जो है वेस्ट आसानी से, सारे आइटम जो है आसानी से माइक्रो ऑर्गेनिज्म की हेल्प से डिग्रेड हो जाते हैं। नॉन बायोडिग्रेडेबल जैसे प्लास्टिक हो गया, ठीक है बच्चों। ये जो यहाँ पे हमने टेबल बनाया है बहुत महत्वपूर्ण है, एक क्वेश्चन मिलने की प्रबल संभावना रहती है। तो बायोडिग्रेडेबल वेस्ट में आप देख रहे हैं कि भाई ऑर्गेनिक वेस्ट हुआ, जैसे कि आपके <coughs> वेजिटेबल हुआ एंड फ्रूट हो गया, ठीक है, आ, आपका जो बचा हुआ खाना है वो सभी एक से दो सप्ताह में डिग्रेड हो जाता है। वहीं पे पेपर है, पेपर जो है दस से तीस दिन के अंदर अंदर जो है डिग्रेड हो जाता है, गल जाता है। कॉटन के कपड़े जो है वो दो से पाँच महीने उनका समय लगता है। लकड़ी के आइटम को एक साल का समय लगता है, ठीक है। और सॉलिड लकड़ी को डिग्रेड होने में दस से पंद्रह साल का समय लगता है, ठीक। अगर आप किसी वेस्ट को, लकड़ी के टुकड़े को बाहर फेंक दोगे ऐसे ही, ठीक है, तो बरसात के समय मॉइस्चर उसमें आ जाएगा, उस पर बैक्टीरिया लग जाएंगे, विभिन्न प्रकार के फंगी लग जाएंगे, माइक्रो ऑर्गेनिज्म धीरे धीरे इसको सब सारा खा जाएंगे और इसमें दस से पंद्रह साल का समय लगेगा। नॉन बायोडिग्रेडेबल में जैसे कि टीन, एलुमिनियम और जितने भी मेटल के कैन हैं वो सौ से पाँच सौ साल में धीरे धीरे डिग्रेड होंगे। प्लास्टिक, ठीक है, ये तो जो है बहुत समय ले लेगा, एक बिलियन ईयर। एंड आपके ग्लास बोतल जो हैं वो तो क्या होंगे भैया, वो डिग्रेड होंगे ही नहीं। ये आपने बहुत अच्छे से इसको याद करना है इस टेबल को। एक क्वेश्चन जो है हमेशा देखने को मिला है, ठीक है। स्ट्रीट वेस्ट है ना, स्ट्रीट वेस्ट मतलब गलियों में जो वेस्ट है। आप लोग देखते हैं कि हमारे यहाँ पे ज़्यादातर लोग क्या करते हैं, अपने घरों से जो है वेस्ट निकालते हैं और निकाल के गलियों में फेंक देते हैं। तो इस प्रकार से बहुत सारे वेस्ट आपको अपनी सड़कों पे गलियों में दिखाई देते हैं, है ना। जैसे पेपर हो गया, पॉलीथीन में वेस्ट भर के फेंक देते हैं, ठीक है। एंड जो है आ, जो ख़राब वेजिटेबल्स हैं, फ्रूट्स हैं, लोग वो फेंक देते हैं। तो ये सारे जो हैं आपके आ, क्या होगा, स्ट्रीट वेस्ट। उसके बाद में जो है आपका आ, जो आ, वाहन ऐसे ही खड़े रहते हैं, ठीक है ना। बहुत बार आपने देखा होगा स्पेसिफिकली जहाँ पे ये पुलिस स्टेशन वगैरह होते हैं या गाड़ी रिपेयर करने की जो आपकी लोकेशन होती है, वहाँ पे ऐसे बहुत सारी जगह हैं जहाँ पे आपको बहुत सारे व्हीकल खड़े देखने को मिलेंगे। ऐसे बहुत सारे व्हीकल हैं जो पहले काम करते थे, अब काम नहीं करते हैं, है ना, या किसी भी प्रकार से वो अब नहीं यूज़ में हैं। तो इस प्रकार से बहुत सारे जो हैं स्क्रैप इकट्ठा हो रहा है एंड अल्टीमेटली ये धीरे धीरे वेस्ट में परिवर्तित हो जाते हैं, है ना।
आ, इसके अलावा आपका कंस्ट्रक्शन एंड डेमोलिशन वेस्ट, जब घर बनता है, बिल्डिंग बनती है या बिल्डिंग गिरती है तो बहुत सारा वेस्ट जनरेट हो जाता है। एंड वैसे तो ये कहा जाता है कि भैया ब्रिक वगैरह जो निकलती हैं वो इस्तेमाल हो सकती हैं, बट बहुत सारा ऐसा मलबा उत्पन्न होता है जिसका कोई यूज़ नहीं है। एंड जो आपका शहरों का वेस्ट है उसमें तो 9 से 11 प्रतिशत, इवन 20 प्रतिशत भी आपको इस प्रकार का यानी कि कंस्ट्रक्शन एंड डेमोलिशन वेस्ट देखने को मिलता है। ठीक है बच्चों, फार्म वेस्ट, जैसे कि आपके बहुत सारे बड़े बड़े फार्म हाउस होते हैं, ठीक है, एग के लिए फार्म हाउस बनाते हैं लोग या फिर मिल्क के लिए फार्म हाउस बनाते हैं। ठीक है बच्चों, तो वहाँ से बहुत सारे ऐसे वेस्ट निकलते हैं कि भैया उनका नेचर थोड़ा अलग होता है। अब ये मुर्गी फार्म जो आपके होते हैं, है ना, वहाँ से देख आप देखते हैं कि कितनी स्मेल आती है जब आप उनके पास से भी निकलते हो, तो वहाँ से जो वेस्ट निकलता है उसका नेचर अलग होता है। वैसे ही आपके काऊ फार्म हैं जो बेसिकली मिल्क प्रोडक्शन के लिए बनाए जाते हैं, वहाँ पे आपके देखेंगे बहुत सारा वेस्ट जो है निकल आपको मिलेगा। Hazardous waste, hazardous waste basically जो है ये एक अलग ही कैटेगरी है। हजारडस वेस्ट की अगर मैं बात करूँ, ये वैसे तो इंडस्ट्री से उत्पन्न होती है, बट आजकल का जो सिनेरियो चल रहा है आपके घरों में भी बहुत सारे हजारडस वेस्ट होते हैं। आ, जैसे कि आप छोटा सा एग्जांपल ले लो, सभी के घर में इन्वर्टर है, इन्वर्टर के साथ में एक बैटरी है एंड बैटरी जो है वो एक हजारडस वेस्ट में आ, जो है आ जाएगा अगर आप उसे फेंक देंगे। ठीक है, वैसे ही आप इंसेक्टिसाइड वगैरह यूज़ करते हैं, ठीक है, जैसे आ, ये आते हैं मच्छर मारने के लिए मॉस्किटो किलर आते हैं ना, हीट वगैरह, ये सब भी आपके हजारडस वेस्ट में हैं। इसके अलावा जो है आ, बहुत सारे ऐसे केमिकल हम घरों में इस्तेमाल करते हैं छोटे छोटे, जिनके जो है हमें जो अंदाज़ा भी नहीं होता, पता भी नहीं होता है, बट वो होते एक्चुअल में हजारडस वेस्ट हैं। तो हजारडस वेस्ट का जो है अगर आप देखो, ऐसा वेस्ट जो आपको नुकसान पहुंचा सकता है, आपके एनवायरनमेंट को नुकसान पहुंचा सकता है, ऐसे सभी प्रकार के वेस्ट जो हैं हजारडस वेस्ट कैटेगरी में आते हैं। इनका लंबा चौड़ा लिस्ट है, हजारडस वेस्ट जब डिस्कस करेंगे तब डिटेल में इस पर बात करेंगे।
सीवेज वेस्ट, सीवेज जो बच्चे एसटीपी यानी कि सीवेज ट्रीटमेंट प्लांट को जानते हैं उनको पता है कि सीवेज जो है आ, आपका जैसे आपके घरों से जो नाली आप कहें ड्रेनेज जो कहें सीवर कुछ भी अगर आपको समझ में आए तीनों में से, ठीक है, जैसे हमारे यहाँ पे नाली बोलते हैं, ठीक है, एंड सिविल इंजीनियरिंग की बात करें तो सीवर है ना, कॉमन लैंग्वेज की बात करें तो ड्रेनेज। तो उसमें से जो पानी निकल के गया वो जाता है आपका एक कॉमन वाटर ट्रीटमेंट फैसिलिटी पे, ठीक है, वेस्ट वाटर ट्रीटमेंट फैसिलिटी पे, जिसको कहते हैं सीवेज ट्रीटमेंट प्लांट। घरों से निकलने वाले पानी को, वेस्ट पानी को क्या कहा जाता है? सीवेज कहा जाता है। तो सीवेज ट्रीटमेंट प्लांट जब पानी वेस्ट वाटर को जो है ट्रीट करता है तो उसके बाद में बहुत सारी ऐश बच जाती है, ठीक है। ऐश मतलब आ, क्या होता है कि स्लज हुई है ना, स्लज, स्लज को आप इस प्रकार से समझ सकते हैं जैसे आप सभी लोगों ने देखा होगा कि जब हम आ, तेल निकलवा के ले लेके आते हैं मस्टर्ड ऑयल अपने घरों में, तो ऊपर से तेल के साथ साथ ना बहुत सारा जो है मटेरियल बचता है, जिसको बाद में हम अपने एनिमल्स को जो है आ, भेज देते हैं खाने के लिए, ठीक। तो उसी प्रकार से क्या होता है कि जब पानी साफ़ हो रहा था तो पानी के अंदर घुली हुई अशुद्धियाँ जो होती हैं वो बैठ जाती हैं नीचे, सेटल डाउन हो जाती हैं, ठीक है बच्चों। तो आ, थोड़ा सा इस प्रकार से समझिए, ये पानी है, पानी के अंदर जो है अशुद्धियाँ हैं, वो अशुद्धियाँ बैठ जाएंगी नीचे, सेटल डाउन हो जाएंगी, इसको स्लज कहा जाता है। और स्लज को हम बाद में ड्राई बेड में डाल के जो है सुखा लेते हैं, ठीक है। और सुखाने के बाद में जो है आ, एक जैसे आपकी ऐश होती है ब्लैक ब्लैक ऐसे मटेरियल बचता है, ठीक है, इसको स्लज बोलते हैं, ठीक। ये बेसिकली इसमें बहुत सारे न्यूट्रिएंट होते हैं, बट इसमें हैवी मेटल भी होते हैं। ये क्वेश्चन बहुत बार आया है, हर पोल्यूशन कंट्रोल बोर्ड ये क्वेश्चन करता है कि स्लज को क्या आप फर्टिलाइज़र के रूप में इस्तेमाल कर सकते हैं, तो इसका जवाब होता है कि नहीं कर सकते, क्योंकि स्लज में बहुत सारे हैवी मेटल हो सकते हैं जो हमारी फसलों के लिए ख़तरनाक हो सकते हैं, फूड चेन के लिए ख़तरनाक हो सकते हैं, ठीक है। तो आपका सीवेज वेस्ट ये होता है स्लज, ठीक है बच्चों। तो वाटर ट्रीटमेंट पढ़ेंगे तब जो है थोड़ा सा इस पे हम डिटेल में बात करेंगे। तो ये बेसिक प्रकार के वेस्ट जो हमने अभी बात की, गार्बेज, गार्बेज मतलब फूड वेस्ट, ठीक है बच्चों, आपका कंबस्टिबल और नॉन कंबस्टिबल वेस्ट एंड आपकी ऐश, बल्कि वेस्ट, ठीक है, ये सब आपने बहुत अच्छे से नोट डाउन कर लेना है बच्चों, बहुत अच्छे से नोट कर लेना है अपने। स्ट्रीट वेस्ट, डेड एनिमल, आप देख रहे हैं कि कोई भी एनिमल डेड हो जाता है तो फेंक देते हैं ओपनली ऐसे ही, है ना। डॉग हो गया, कैट हो गया, रैट हो गया, एंड आपके बड़े-बड़े एनिमल भी ऐसे फेंक देते हैं लोग, ठीक है। ऐसे आपका कंस्ट्रक्शन एंड डेमोलिशन वेस्ट, ये आपने बहुत अच्छे से इन स्लाइड को एक बार याद कर लेना है। इंडस्ट्रियल वेस्ट, इंडस्ट्रियल वेस्ट जो है बेसिकली कैसे प्रोड्यूस होते हैं कि जब हम अभी जैसे डिस्कस किया कि अ, ओ, कोई भी चीज़ बन रही होती है तो उस प्रोसेस में वेस्ट निकलते हैं, हजारडस वेस्ट, ठीक है, animal and agriculture waste and आपका सीवेज ट्रीटमेंट रेजिड्यू, ठीक है बच्चों। तो ये सारी चीज़ें आपने बहुत अच्छे से याद कर लेनी है एंड याद करने के बाद में आप जब एग्ज़ाम देंगे तब आपको अंदाज़ा लगेगा कि डायरेक्ट यहीं इन्हीं स्लाइड से आपको क्वेश्चन मिल रहे हैं। तो अगर हम बात करें कि भाई हमारा जो आ, ये है वेस्ट, इसको आप कैसे आ, जो है डील कर सकते हैं, कैसे इसको ट्रीट कर सकते हैं, कैसे इसको मैनेज कर सकते हैं, तो इसका जो है सबसे पहला चरण है कि वेस्ट को आप ये देखेंगे कि कहाँ से जनरेट हो रहा है। ठीक है बच्चों, वेस्ट का जनरेशन सोर्स जब हमें पता चला उसके बाद में हम क्या करते हैं, वेस्ट को हम स्टोर करते हैं। ठीक है, जैसे सबसे पहले इंटरमीडिएट स्टोरेज कहाँ होता है, सभी के घरों में होता है, सभी को पता है, है ना, सभी के घरों में होता है। तो सबसे पहले आपका घर या कॉमर्शियल सेक्टर या कॉलेज या यूनिवर्सिटी, कहीं से भी वेस्ट जनरेट होता है। वेस्ट जनरेट होने के बाद में सभी जगह पे बड़ी-बड़ी डस्टबिन रखी होती हैं, वहाँ से जो है वेस्ट को कलेक्ट किया जाता है। कलेक्ट करने के बाद में उनको ट्रांसफ़र किया जाता है, ट्रांसफ़र करने के बाद में प्रोसेस किया जाता है। प्रोसेस के दौरान ये देख लिया जाता है कि कौन सा मटेरियल काम का है, कौन सा रिसाइकिल हो सकता है, कौन सा जो है रीयूज़ हो सकता है, वो निकाल लेते हैं। जैसे कि पेपर हो गया, प्लास्टिक के आइटम हो गए, है ना, एंड जो फूड वेस्ट है वो हो गया, फूड वेस्ट को निकालेंगे और उससे कंपोस्ट बना लेंगे। उसके बाद भी जो मटेरियल बचेगा जिसका कुछ नहीं हो सकता, उसको अंततः क्या कर दिया जाता है, उसको एट लास्ट डिस्पोज कर दिया जाता है। ठीक है बच्चों, उसको आखिरकार हम क्या कर देते हैं, डिस्पोज कर देते हैं, लैंडफिल में डंप कर देते हैं या इंसिनरेट कर देते हैं। ठीक है, बहुत सारे प्रोसीजर हैं जो आगे हम पढ़ेंगे।
तो जो मुख्य उद्देश्य है अपने वेस्ट को इकट्ठा करके मैनेज करने का, उसके पीछे जो है कुछ महत्वपूर्ण हमारी जो है भावनाएँ छिपी होती हैं, कुछ महत्वपूर्ण जो है हमारे मोटिव छुपे होते हैं कि भैया हमें ऐसा क्यों करना चाहिए, क्या उद्देश्य है हमारा, है ना। तो सबसे पहले तो हम ये चाहते हैं कि भैया हमारा जो इन्वायरमेंट है, ठीक है, वो सही रहे, है ना। जो है हमारा इन्वायरमेंट वो सही रहे, उसकी हेल्थ जो है वो मेंटेन रहे, उसके फंक्शन मेंटेन रहे। तो ये एक बहुत बड़ा एलिमेंट है इसका कि हमें सस्टेनेबल डेवलपमेंट जो है उसको इंश्योर करना है। फिर जो है आ, जो इम्पेक्ट है हमारी हरकतों का, ह्यूमन एक्टिविटी का एनवायरनमेंट पे, अब वेस्ट डंप करेंगे तो एनवायरनमेंट तो डिग्रेड होगा ही, वो कम होगा, ठीक है बच्चे। इसके अलावा जो इम्पेक्ट है आपके इन्वायरमेंट पे, ठीक है, उसको कम करके हम जो इन्वायरमेंट है, इकोसिस्टम है, उसके फंक्शन को इन्हांस करते हैं, ठीक है बच्चों। एंड ये भी हम देखते हैं कि भैया जो भी हमारे environmentally sound solid waste management system है वो इस प्रकार से हो कि इन्वायरमेंट को कोई हानि ना हो, ठीक है। ऐसा नहीं होना चाहिए कि भैया आप जो है आ, आपकी वजह से, है ना, आप वेस्ट तो इकट्ठा कर रहे हैं पर वेस्ट के इकट्ठा करने के दौरान भी बहुत सारा एडवर्स इफेक्ट आ रहा है, ठीक है। इन सब चीज़ों का हमें ध्यान रखना, ये हमारी मोटिव छुपे होते हैं जब भी हम जो है अपने वेस्ट को मैनेज करते हैं, ठीक है बच्चों। तो आज के इस लेक्चर में इतना ही। मैं उम्मीद करता हूँ कि ये जितनी भी पॉइंट मैंने यहाँ पे डिस्कस किए हैं आप लोगों ने ध्यान से सुने होंगे, ठीक है बच्चों। आ, पूरी पूरी कोशिश है पूरा सिलेबस एक बार आपका कवर करने की इस सीरीज़ में। आप लोगों का सहयोग, प्यार अगर इस सीरीज़ को मिलेगा तो डेफिनेटली जो है आगे भी हम इसमें बहुत अच्छे अच्छे लेक्चर आप बनाएंगे और आपका एग्ज़ाम से पहले पहले सारे लेक्चर जो है कवर करेंगे बच्चों। जियो बच्चों, टेक केयर।